JAI HIND DOSTO, kaise hain aap log? तो आज हम बात करने वाले हैं साल 2011 में आई एक slasher film Chromeskull Part 2 के बारे में। दोस्तों, इसका पहला पार्ट हमारे चैनल पे ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड है, तो अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आप उसे जाके देख लें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन, पिन्ड comment और आई बटन पे मिल जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं नोटिफिकेशंस के लिए। और इस मूवी को देखने के लिए आप हमें Telegram और Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। तो बिना कोई वक्त गवाए आइए शुरू करते हैं आज का एक्सप्लेनेशन। दोस्तों, पिछले पार्ट में हमने देखा था कि Chromeskull का मुंह तेजाब से जल गया था और वो लड़की उसे पीट के टॉमी के साथ चली गई थी। तभी वहां पुलिस आई थी और Chromeskull का कैमरा किसी ने उठाया था। दोस्तों, ये कैमरा जिसने उठाया था वो होता है प्रेस्टन, जो कि Chromeskull के लिए काम करता था। प्रेस्टन उस कैमरा में रिकॉर्डेड फुटेज देखता है, जिससे उसे पता चलता है कि टॉमी और वो लड़की भाग गए हैं। Chromeskull की ऑर्गेनाइजेशन के लोग पुलिस को मार देते हैं और Chromeskull को अपने साथ ले जाते हैं उसका ट्रीटमेंट करने के लिए, क्योंकि अभी उसकी सांसें चल रही थी। इधर टॉमी उस लड़की को होटल में रुकने के लिए कहता है। वो लड़की काफी डरी होती है तो टॉमी उसे समझाता है कि वो उसके साथ है तो वो ना डरे, और वहां से चला जाता है। रात को प्रेस्टन उस लड़की का पता लगा लेता है और उसके कमरे में आके वो उस पे हमला कर देता है। पहले वो उस लड़की के गाल काट देता है जिससे उसके खून निकलने लगता है, और उसके बाद वो उसकी वीडियो बनाता है ताकि वो अपने बॉस Chromeskull को दिखा सके कि उसने उसका बदला ले लिया है। तभी वो उसे मार डालता है और वहां से चला जाता है। इधर डॉक्टर्स Chromeskull का इलाज करते हैं। उसका चेहरा पूरी तरह जल चुका होता है, लेकिन डॉक्टर उसे किसी तरह ठीक कर देते हैं ताकि वो अपना मास्क लगा सके। दोस्तों, प्रेस्टन उस लड़की को मार के बहुत खुश था और उसे लोगों को मारने में मजा आने लगा था। वो Chromeskull का फैन बन गया था और वो उसी की तरह बनना चाहता था। इधर पुलिस उस लड़की के होटल पहुंच के छानबीन करने लगती है। वो उस लड़की की लाश देख के हैरान हो जाते हैं क्योंकि उसे बुरी तरह काटा गया था। इधर प्रेस्टन अपने मालिक Chromeskull से मिलने जाता है और उसे बताता है कि उसने उस लड़की को मार डाला है और वो जल्द ही टॉमी को भी ढूंढ निकालेगा ताकि उसका बदला पूरा हो सके। Chromeskull ये सुन के बहुत गुस्सा होता है क्योंकि उसे अपने विक्टिम्स को खुद मारना पसंद था। प्रेस्टन उसे कहता है कि जब तक वो ठीक नहीं हो जाता तब तक वही उसका काम करेगा ताकि उसे आराम मिल सके। फिर हमें एक जेसिका नाम की लड़की दिखाई जाती है जिसे नाइट ब्लाइंडनेस होती है और उसे वीडियोस बनाने का भी काफ़ी शौक होता है जिन्हें वो यूट्यूब पे डालती है। कुछ महीनों बाद Chromeskull की हालत काफ़ी ठीक हो जाती है। जब वो अपना जला हुआ चेहरा आईने में देखता है तो उसे बहुत गुस्सा आता है और तभी उसकी असिस्टेंट वहां आके उसे संभालती है।
वो असिस्टेंट Chromeskull को अपने साथ ले जाती है और उनकी नेक्स्ट टारगेट दिखाती है, जो कोई और नहीं बल्कि जेसिका होती है। Chromeskull अपनी असिस्टेंट को इंस्ट्रक्ट करता है कि वो प्रेस्टन से कहे कि उसे उनके लिए काम करने की ज़रूरत नहीं है। जब वो असिस्टेंट प्रेस्टन को ये कहती है तो वो उस पर भड़क जाता है और उसे अपने ऑफिस से भगा देता है। उसे Chromeskull के लिए कुछ करना होता है तो वो मास्क लेके टॉमी को ढूंढने के लिए निकल जाता है। इधर जेसिका अपने दोस्त के घर एंजॉय कर रही होती है और Chromeskull वहां पहुंच जाता है। जब जेसिका की दोस्त किचन में जाती है तो Chromeskull वहां आ जाता है। वो उसे देख के चिल्लाती है तो Chromeskull उसे अपने चाकू से मार डालता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। उसकी आवाज़ सुन के जब जेसिका वहां आती है तो Chromeskull उसे उठा के ले जाता है। कुछ देर बाद जब पुलिस वहां पहुंचती है तो उन्हें वहां जेसिका का कैमरा मिलता है। जब वो उसकी फुटेज देखते हैं तो उन्हें Chromeskull नजर आता है, जिससे उन्हें पता चलता है कि ये वही किलर है जो लड़कियों को मार रहा था। ये जान के पुलिस टॉमी को ढूंढने लगती है क्योंकि वही अकेला सर्वाइवर था उस सुपरमार्केट का। इधर टॉमी जब अपने घर जा रहा होता है तो उसे लगता है कि उसका पीछा कोई कर रहा है, लेकिन जब वो पीछे मुड़ के देखता है तो वहां कोई नहीं होता। जब वो अपने अपार्टमेंट पहुंचता है तो उसकी रूममेट उस पर गुस्सा करती है क्योंकि उसने रूम का किराया नहीं दिया होता है। वो उसे कहता है कि वो उसके पैसे जल्द ही लौटा देगा और अपने कमरे में चला जाता है। तभी उसके घर में प्रेस्टन आके उसकी रूममेट को मार डालता है। जब टॉमी उसकी आवाज़ सुन के उसके कमरे के बाहर जाता है तो उसे पता चलता है कि ज़रूर वहाँ कोई गड़बड़ है। टॉमी तुरंत वहाँ से भाग जाता है और बाहर उसे डिटेक्टिव मिलता है जो उससे मिलने आया था। वो डिटेक्टिव उसे पुलिस स्टेशन ले जाके Chromeskull की फोटो दिखाता है। टॉमी उन्हें बताता है कि यही वो किलर है जिसने बहुत सारे मर्डर्स किए हैं। इधर जेसिका की जब आंखें खुलती हैं तो वो अपने आप को एक कास्केट में पाती है। प्रेस्टन भी वहीं होता है जो Chromeskull से ऑब्सेस्ड हो गया था और वो अपने लिए एक स्पेशल चाकू बनवाता है जिससे वो लोगों को मार सके। तभी उसे कास्केट में से जेसिका की आवाज आती है तो वो उसके पास जाता है, जिससे उसे पता चलता है कि Chromeskull ने काम करना शुरू कर दिया है। इधर पुलिस स्टेशन में पुलिस जेसिका को ढूंढने में लगी होती है तो टॉमी चुपके से डिटेक्टिव के कैबिन में जाके एक फाइल पढ़ता है जिसमें लिखा होता है कि Chromeskull ने अकेले ही पुलिस स्टेशन में सबको मार डाला था। ये पढ़ के टॉमी डर जाता है और वहां से भागने की कोशिश करता है, लेकिन डिटेक्टिव उसे रोक देता है। इधर प्रेस्टन Chromeskull को कांटेक्ट करके उसे कहता है कि उसे अभी आराम करना चाहिए। Chromeskull उसे कहता है कि अब उसका समय आ चुका है। ये सुन के प्रेस्टन उसे कहता है कि वो उसके लिए काम कर रहा है, तो Chromeskull उसे कहता है कि उसे अपना काम खुद करना पसंद है और वो अपनी मछलियां खुद पकड़ता है। ये कह के वो कॉल डिस्कनेक्ट कर देता है। ये देख के प्रेस्टन गुस्सा हो जाता है और जेसिका को बाहर निकाल के उसे टॉर्चर करता है। वो उसके कान में Chromeskull के मर्डर्स के बारे में बताता है, जिससे जेसिका बहुत डर जाती है। तभी एक डिटेक्टिव उनकी बिल्डिंग के बाहर छानबीन करने आती है तो उसे वहां कुछ गड़बड़ लगती है। वो अपने साथियों को इस बारे में इत्तला करती है तो उसे कोई जवाब नहीं मिलता। इधर जेसिका अपने आप को छुड़ा लेती है और वहां से बाहर निकलने का सोचती है। उसे वहां एक फोन मिलता है तो वो अपनी माँ को कॉल करके कहती है कि वो उसे बचा ले।
Chromeskull ने उस जगह फोन स्पीकर्स लगाए होते हैं, जिससे अगर कोई फोन पे बात करता है तो वो स्पीकर में उसकी आवाज आती है। जेसिका ये देख के अपना फोन काट देती है। इधर डिटेक्टिव जब बिल्डिंग के अंदर जाती है तो प्रेस्टन वहां आके उस पर हमला कर देता है। वो डिटेक्टिव का सर पकड़ के उसे अपने चाकू में घुसा देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। ये सभी वारदात जेसिका मॉनिटर पे देख लेती है, जिससे वो बहुत डर जाती है। ये सब देख के Chromeskull को बहुत गुस्सा आता है क्योंकि प्रेस्टन हद से ज्यादा आगे बढ़ गया था। जेसिका की मां पुलिस स्टेशन जाके उन्हें बताती है कि उसकी बेटी का उसे कॉल आया था, तो पुलिस छानबीन में लग जाती है। जेसिका अपनी मां को मैसेज करती है कि प्लीज मुझे ढूंढ लो, वरना ये लोग मुझे मार डालेंगे। तभी प्रेस्टन वहां आ जाता है, जो जेसिका को फ्री देख के उसके हाथ में हथकड़ियां लगा के चला जाता है। उसके बाद प्रेस्टन पुलिस स्टेशन पहुंचता है टॉमी को पकड़ने के लिए। वो टॉमी को पकड़ के बेहोश कर देता है और उसे अपने साथ ले जाता है। जब ये बात पुलिस को पता चलती है कि टॉमी किडनैप हो गया है तो वो हैरान हो जाते हैं। जेसिका प्रेस्टन से कहती है कि वो उसे जाने दे तो प्रेस्टन उस पर अत्याचार करता है। Chromeskull ये सब देख रहा होता है और उसकी असिस्टेंट उसकी शेविंग कर रही होती है। असिस्टेंट उसे कहती है कि प्रेस्टन उसकी जगह लेना चाहता है जिससे वो उसकी तरह बन सके। इधर पुलिस को छानबीन के दौरान उस बिल्डिंग का पता चलता है जहां उनकी एक डिटेक्टिव गायब हो गई थी। ये जान के दो डिटेक्टिव उस बिल्डिंग के पास जाने के लिए निकल जाते हैं। प्रेस्टन Chromeskull को कॉल करके उसे टॉमी को दिखाता है और कहता है कि वो उसे पकड़ लाया है। Chromeskull ये देख के उसे कहता है कि उसे ऑर्गेनाइजेशन से निष्कासित किया जाता है क्योंकि वो ऑर्डर्स को फॉलो नहीं कर रहा है। ये देख के प्रेस्टन गुस्सा हो जाता है और टॉमी और जेसिका पे अत्याचार करता है। Chromeskull अब पूरी तरह ठीक हो जाता है और तैयार हो जाता है एक्शन के लिए, और प्रेस्टन भी पूरा Chromeskull की तरह ही लुक कर लेता है क्योंकि वो Chromeskull का फैन हो गया था और उसे लोगों को मारने में मजा आने लगा था। इधर टॉमी और जेसिका वहां से बाहर निकलने का सोचते हैं लेकिन उन्हें कहीं एग्जिट नहीं मिलता। जेसिका टॉमी से कहती है कि उसके पास एक फोन है, तो टॉमी उससे वो फोन मांगता है। उन फोन स्पीकर्स को देख के वो फोन को बेसमेंट में ले जाता है और पुलिस को कॉल करता है ताकि उन स्पीकर्स में से आवाज ना आ सके। वो पुलिस को बताता है कि वो जेसिका नाम की लड़की के साथ है और वो लोग उन्हें मारने वाले हैं। पुलिस उनकी कॉल ट्रेस कर लेती है जिससे उन्हें पता चल जाता है कि वो लोग कहाँ हैं और वो लोग वहां जाने के लिए निकल जाते हैं। टॉमी और जेसिका तब तक वहां से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं और वो दोनों अपने हाथ में औजार ले लेते हैं प्रोटेक्शन के लिए। तभी उनकी बिल्डिंग के बाहर दो डिटेक्टिव आते हैं जो उनकी लापता हुई डिटेक्टिव के लोकेशन से वहां आए थे। जब वो दोनों अंदर जाके छानबीन करते हैं तो Chromeskull वहां आके उन्हें बेरहमी से मार डालता है। इधर प्रेस्टन Chromeskull बन के जेसिका और टॉमी को आके डराता है और वो दोनों अपने आप को एक चेम्बर में लॉक कर लेते हैं। टॉमी उसे कहता है कि उसने पुलिस को बुला लिया है जो उन्हें यहाँ बचाने आ रही है और ये सुन के प्रेस्टन हंसने लगता है। तभी Chromeskull वहां आ जाता है और प्रेस्टन को चाकू मार के उसे जख्मी कर देता है। उसके बाद वो उसे जंजीर से बांध के उसका गला काट देता है जिससे उसकी मौत हो जाती है। प्रेस्टन को मारने के बाद Chromeskull जेसिका और टॉमी के पीछे जाता है। वो वहां अंधेरा कर देता है ताकि वो उन्हें आसानी से पकड़ सके।
वो उन दोनों पे हमला कर देता है और जेसिका की टांग पे चाकू मारता है, जिससे वो जख्मी हो जाती है। तभी टॉमी जंजीर से उसका गला दबाने लगता है तो उसका मास्क उतर जाता है। उसका भयानक चेहरा देख के टॉमी डर जाता है और तभी Chromeskull चाकू से उसे मार डालता है। उसके बाद वो जेसिका को उठा के एक कॉफिन में बंद कर देता है और अपने कैमरे से उसे चिल्लाते हुए रिकॉर्ड करता है ताकि वो वीडियो को ऑर्गेनाइजेशन को भेज सके। तभी पुलिस वहां आ जाती है और Chromeskull को हाथ ऊपर करने के लिए कहती है। जब वो Chromeskull के नजदीक आते हैं तो Chromeskull तलवार से सबको मार डालता है। उसके बाद जेसिका अपने आप को आज़ाद कर लेती है और जख्मी हालत में भागती है और Chromeskull उसका पीछा करता है। तभी वहां दो डिटेक्टिव्स आते हैं जिन्हें Chromeskull मार के जख्मी कर देता है। जेसिका बेसमेंट में जाके छुपी होती है और जब Chromeskull वहां आता है तो वो उस पर हमला कर देती है। Chromeskull उठ के उसका गला दबाने लगता है तो वो उसका मुंह लाइटर से जला देती है और वहां से भागने लगती है। तभी एक डिटेक्टिव जख्मी हालत में वहां आता है और Chromeskull को शूट कर देता है और जेसिका को अपने साथ बाहर ले जाता है। बाहर डिटेक्टिव को एफबीआई एजेंट्स मिलते हैं जो जेसिका को अपनी कस्टडी में ले लेते हैं। तभी हम Chromeskull के कैमरे को ऑन देखते हैं और उसकी ऑर्गेनाइजेशन के लोग उसे उठा के ले जाते हैं ट्रीटमेंट के लिए। कुछ दिनों बाद असिस्टेंट अपनी ऑर्गेनाइजेशन से माफ़ी मांगती है क्योंकि वो काम पूरा नहीं कर पाए थे। वो उन्हें कहती है कि अगले हफ्ते तक वो जेसिका के टॉर्चर की वीडियो उन्हें दे देंगे। फिर हमें Chromeskull दिखाया जाता है जो ठीक हो चुका होता है। उसके बाद पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें दिखाया जाता है कि एफबीआई ने Chromeskull की प्रेग्नेंट बीवी को अपने पास बुला रखा है। वो उसे सब सच बताते हैं कि उसका पति एक क्रिमिनल है जो एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करता है। उसकी बीवी को ये जान के बहुत दुख होता है तो वो उस डिटेक्टिव की गन छीन के अपने आप को शूट कर देती है और मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी इस फिल्म की कहानी, जहां Chromeskull जिंदा बच गया था और उसकी ऑर्गेनाइजेशन ने जेसिका नाम की लड़की को नया टारगेट बनाया। प्रेस्टन उसके ही ऑफिस में काम करता था, लेकिन उसके ठीक होने तक वो उसकी जगह काम करने लगा और खुद को Chromeskull ही समझने लगा था। ये बात Chromeskull को अच्छी नहीं लगी कि वो उसका काम कर रहा है, क्योंकि उसे अपना काम खुद करना पसंद था। इसीलिए उसने प्रेस्टन को ऑर्गेनाइजेशन से बाहर निकाल दिया और उसे मार डाला। लास्ट में हमें यह बताया गया है कि Chromeskull की बीवी भी थी जो कि प्रेग्नेंट थी। एफबीआई ने जब उसे सच बताया तो उसने अपने आप को शूट कर लिया। यानी दोस्तों अगले पार्ट में Chromeskull सबसे बदला लेगा। दोस्तों इस मूवी के थर्ड पार्ट की शूटिंग स्टार्ट हो चुकी है और वो बहुत जल्द रिलीज भी किया जाएगा। Chromeskull सीरीज बाकी स्लैशर मूवीज से काफ़ी अलग है, तो आप इसे एक बार ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। आप यस और नो में जवाब दे सकते हैं। अगर चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं नोटिफिकेशंस के लिए। और मूवी लिंक्स के लिए आप हमें Telegram या Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें और एटलीस्ट अपने एक दोस्त के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।